व्रत में कुछ मीठा खाने का मन करे तो झटपट से बनाएँ ये टेस्टी सी व्रत वाली मिठाई जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए सावन vrat specialrecipe लेकर आई हूँ। आप व्रत बिना व्रत दोनों में ये बना के खा सकती हो। अगर एक बार बना के खा लेना तो बिना व्रत भी आप यही वाली मिठाई बनाओगे। इतनी ज़्यादा ये टेस्टी होती है और बनाने में एकदम आसान है, ज़्यादा खर्चा भी नहीं होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखना और आज की रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो चलिए फिर बिना देरी किए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक कटोरी जितनी चीनी। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने चीनी ले ली है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डाल देंगे ये चीनी। तो आपको एक कप या कटोरी ज़रूर सेट कर लें, उसी से आपको है जो इससे नाप लेना है। तो चीनी को अच्छे से है जो हम पीस लेंगे। तो चीनी को एकदम अच्छे से पाउडर बना लेना है इस तरीके से। ये देख सकते हो चीनी हमारी अच्छे से पिस चुकी है, इसे रखते हैं साइड में। और अब हम यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लेंगे, इस तरीके से कोई बड़ा बर्तन ले लीजिए। और इसमें हम यहाँ पे डालेंगे आधी कटोरी जितनी मलाई। तो जो दूध गर्म होने के बाद में मलाई आ जाती है ना, वही मलाई मैंने ली है। तो एकदम ठंडी मलाई लेनी है आपको, गर्म मलाई बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और इसे हम इस बाउल में डाल देंगे और अच्छे से है जो इस मलाई को फेंट लेंगे। तो आज की जो बर्फ़ी बनेंगे ना, हम बिना घी के बनाएँगे। तो इस तरीके से आप है मलाई ज़रूर लें, इससे टेस्ट आना बहुत ही अच्छा आता है, एकदम मावे वाला। तो मलाई को मैंने इस तरीके से है जो अच्छे से फेंट ली है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक छलनी और छलनी के अंदर जो हमने चीनी पीस के रखी है ना, वो डाल के अच्छे से छान लेंगे। क्योंकि अगर हम डायरेक्ट चीनी को इस्तेमाल में लेंगे ना तो कई बार चीनी साबुत रह जाती है, फिर वो खाने में अच्छा टेस्ट नहीं आएगा हमारी बर्फ़ी का। तो इस तरीके से आपको चीनी है जो छान लेनी है। तो आप व्रत में या बिना व्रत दोनों ये मिठाई है जो बना सकती हो, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनती है। बिल्कुल मावे की जो बर्फ़ी होती है ना, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा इसमें। तो ये देख सकते हो चीनी को मैंने अच्छे से छान लिया है, तो इसमें साबुत नहीं रही थी, अच्छे से पीस चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, अच्छे से जो इसे मिक्स करेंगे। तो चीनी और जो मलाई है ना, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एकदम क्रीम जैसा बना लेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से जो इसे फेंट लीजिए। वैसे तो मलाई है जो हर घर में मिल जाती है, अगर बाई चांस आपके पास मलाई नहीं है तो आप उबला हुआ ठंडा दूध ले लीजिए और उसमें दो चम्मच छोटी चम्मच से घी डाल के और चीनी डाल के अच्छे से मिक्स कर लोगे तो वो इसी तरीके का आपको पेस्ट है जो मिल जाएगा। तो ये देख सकते हो एकदम इस तरीके का क्रीमी सा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ढक्कन लगा के इसे रखते हैं साइड में। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो आज हमें ज़्यादा पकाने वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, पैन में हम यहाँ पे आधी कटोरी जितना साबूदाना लेंगे। तभी आपको पता है सावन के व्रत भी चल रहे हैं, तो आप सावन के व्रत में इस तरीके से बना लीजिए। कोई भी व्रत हो तो आप इस तरीके से ये मिठाई बना के खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी आपको। तो अब हम क्या करेंगे, आँच को बिल्कुल धीमी रखेंगे और इस साबूदाने को है जो हम लगातार चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। तो घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है पैन में। जब साबूदाना आपको लगे कि इसे एक आधी मिनट हो गए पकते हुए, तो अब हम यहाँ पे एक कटोरी जितना मखाना लेंगे। तो मखाना आपको पता है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, तो आप ज़रूर ऐड करें, इससे बर्फ़ी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी।
तो मखाना और साबूदाने को लगातार चलाते हुए हमें दो से ढाई मिनट लगेंगे, इसे इस तरीके से भून लेंगे। तो भूनने से क्या होता है, जब हम इन्हें पीसेंगे ना तो बहुत ही आसानी से इसका एक पाउडर बन जाएगा। तो आप साबूदाना की जगह सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हो या फिर मखाना नहीं है तो आप सिंघाड़ा और साबूदाना को भी इस तरीके से पीस सकते हो। और ये देख सकते हो इस तरीके से तोड़ के देखिए, एकदम अच्छे से मखाना टूट रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से है जो भून चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। तो इसे हम थोड़ी देर और चलाते रहेंगे क्योंकि पैन अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है। आप चाहे तो दूसरे बर्तन में भी इसे निकाल के पंखे के नीचे रख दीजिए अगर आपको थोड़ी जल्दी है। तो बस ये अच्छे से ठंडे हो जाए, इस तरीके से आपको ठंडा कर लेना है। तो जब मखाना और साबूदाना एकदम अच्छे से देख सकते हो ठंडा हो चुका है, तो अब हम क्या करेंगे, इसे पीसेंगे। तो यहाँ पे वही मैंने मिक्सी का जार लिया जिसमें हमने चीनी पीसी है और इसमें साबूदाना मखाना डाल के और अच्छे से इसका फाइन सा पाउडर बना लेंगे। तो आज की जो मिठाई बनेगी ना, ये बिना घी हम बनाने वाले हैं और कोई बता ही नहीं सकता कि बिना घी बिना मावा इतनी ज़्यादा टेस्टी मिठाई कैसे बन गई है। और अब हम यहाँ पे डालेंगे पाँच से छः मैंने यहाँ पे बादाम लिए हैं और पाँच से छः मैं यहाँ पे काजू डालूँगी। तो ये दोनों डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है दोस्तों, आप इनके बगैर भी मिठाई बना सकती हो। तो आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा डाल लेते हैं ताकि थोड़ी सी एनर्जी मिल जाए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे डाल लिया है। तो अब हम अच्छे से इसे पीस लेंगे, तो एकदम स्मूथ सा आपको पीस लेना है। तो ड्राई फ्रूट के बगैर भी ये मिठाई है जो अच्छी बनेगी क्योंकि हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हो अच्छे से मैंने है जो पीस लिया, एकदम आटा सा बन गया है। तो भून के जब हम इन्हें पीसते हैं ना तो बहुत ही फाइन सा आटा बन जाता है। तो अब जो हमने मलाई और चीनी को मिक्स करके रखा है, ये देख सकते हो एकदम पेस्ट जैसा हो गया है। तो अब हम वही छलनी लेंगे और जो हमने आटा बना के रखा है ना पीस के, वो अच्छे से छान लेंगे ताकि साबूदाना और मखाने के छोटे मोटे पीस रहेंगे, थोड़े बहुत कन रह जाते हैं तो वो छलनी में निकल जाएंगे। तो वैसे हम इन्हें भून के और बाद में पीसते हैं ना तो बहुत ही अच्छे से ये बिल्कुल स्मूथ से आटे की तरह पिस जाता है। तो देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं रहा है छलनी में। तो अब हम क्या करेंगे, अच्छे से जो इसे मिक्स करेंगे। तो पहले एक बार हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, फिर बाद में हम ज़रूरत के हिसाब से ही बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये पेस्ट बन चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पे आधी कटोरी जितना नारियल का बुरादा। तो अगर आपको नारियल का टेस्ट अच्छा ना लगे तो आप क्या कर सकते हो, इसकी जगह थोड़ा साबूदाना ज़्यादा ले लीजिए। तो आधी कटोरी लिया था, उसकी जगह आप एक कटोरी ले लीजिए। और तीन चम्मच जितना हम यहाँ पे डालेंगे मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर से बिल्कुल मावे वाला टेस्ट आएगा। तो अगर आप मिल्क पाउडर नहीं ऐड करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, स्किप कर सकती हो क्योंकि बिना मिल्क पाउडर भी ये मिठाई बन जाएगी। मगर मिल्क पाउडर डालने से बिल्कुल मावे वाला टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये साबूदाना और मखाना की बर्फ़ी है। तो बस मैंने यहाँ पे तीन ही चम्मच जितना मिल्क पाउडर डाला है। आप आधी कटोरी या एक कटोरी जितना डालना चाहते हो उतना डाल सकते हो। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से जो इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे ना, ये अपने आप ड्राई होता जाएगा क्योंकि हमने इसमें साबूदाना डाला है और साबूदाना पानी पीने में बहुत ही ज़्यादा मास्टर होता है और मखाना भी खूब पानी सोखता है। तो ये देख सकते हो इस तरीके से मिक्स करेंगे ना तो कुछ इस तरीके का डो हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हाथ से थोड़े अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो ज़्यादा इसे गूँथना नहीं है, बस हल्के हाथों से ही इसे मिक्स करना है। और एकदम स्मूथ सा ये जो मावा होता है ना, बस वैसा ही हो जाएगा। जिस तरीके से हम मावा बनाते हैं ना, बिल्कुल मावे जैसा हो जाएगा ये डो। तो अगर आप कलर डालना चाहती हो तो इसमें कलर भी ऐड कर सकती हो, मगर मैं व्रत के लिए बना रही हूँ तो इसमें कलर वगैरह कुछ नहीं ऐड करूँगी। देख सकती हो एकदम स्मूथ सा हो गया है। तो अब आप इसके पेड़े बना सकती हो, रोल बना सकती हो। तो मैं इसकी बर्फ़ी सेट करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक टीन लिया है और टीन के अंदर मैंने एक बटर पेपर लगाया ताकि हमारी बर्फ़ी है वो आसानी से निकल जाए। अगर नहीं है आपके पास बटर पेपर तो कोई बात नहीं है, आप सिंपल घी लगा लीजिए और थोड़े से हम इसके ऊपर है जो इस तरीके से ड्राई फ्रूट लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने पिस्ते की कतरन लगाई है ताकि बर्फ़ी सेट करेंगे तो ये अंदर से अच्छे से सेट हो जाए, इसके अंदर बाद में ये निकलेंगे नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, ये सारा मिश्रण डाल के अच्छे से जैसे सेट कर देंगे। तो जितनी मोटी आप बर्फ़ी रखना चाहती हो ना, उसी हिसाब से है जो इसे सेट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे नॉर्मली जो मार्केट में मिलती है ना, बस उसी तरीके से सेट करने वाली हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे बता दूँ, ये वाली बर्फ़ी आपको मार्केट से नहीं मिलेगी, ये आपको घर पर ही बनानी पड़ेगी। तो जो बाकी बर्फ़ी आती है ना बेसन की और मावा की बर्फ़ी, मैं उस तरीके से इसे मोटा रख रही हूँ। अब हम चम्मच के बैक साइड में घी लगाएंगे और इसे ऊपर से एकदम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो इक्वल करके क्लीन करके इसे अब हम रख देंगे दस मिनट के लिए। तो आपको इसे फ्रिज में नहीं रखना है, बस बाहर ही दस मिनट के लिए रख दीजिए, दस मिनट में अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये देख सकते हो बर्फ़ी को रखे हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो गए और बर्फ़ी हमारे अच्छे से सेट हो गई है। तो इसे ज़्यादा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, 10 से 15 मिनट में अच्छे से सेट हो जाती है। तो अब हम प्लेट लगाएंगे, इसे उल्टा करके थोड़ा सा थपथपाएंगे तो ये बर्फ़ी आसानी से निकल जाएगी क्योंकि हमने इसमें बटर पेपर लगाया है। तो चलिए बटर पेपर को हटा देते हैं। ये देख सकते हो हमारी टेम्पटिंग सी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो ये देख सकते हो बहुत ही कम समय में आप इस तरीके से टेस्टी वाली मिठाई है जो घर पे बना के तैयार कर लोगे। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो अभी आपको पता है खूब सारे फेस्टिवल भी आने वाले हैं, तो आप फेस्टिवल पर बना सकते हो, बिना व्रत भी बना सकते हो। कभी भी आपको मीठा खाने का मन करे तो इस तरीके से बना के ज़रूर खाइए। तो सबसे पहले किनारों को निकाल देंगे इस तरीके से। तो देख सकते हो एकदम सॉफ्ट सी हमारी बर्फ़ी बनी है। तो अब जैसे भी आपको पीस कट करने हैं ना, आप उसी हिसाब से है जो इसके पीस कट कर सकते हो। तो मैं कुछ इस तरीके से है जो इसके पीस कट कर रही हूँ। ऊपर से थोड़ी सी गुलाब की पत्तियों की गार्निश कर देंगे ताकि ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा मस्त लगे, खाने में तो ये टेस्टी है ही। तो ये देख सकते हो हमारी हेल्दी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो आप इस तरीके से मिठाई बना के और फ्रिज में रख के 10 से 12 दिन तक खा सकते हो। अगर आपको लंबे समय तक चलानी है ना दोस्तों, तो आप क्या कर सकते हो, मलाई की जगह ना घी ऐड कर लीजिए, तो आपकी बर्फ़ी है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप 15 से 20 दिन तक आराम से इसे खा सकते हो। तो ये देख सकते हो तोड़ने से पता चल रहा है कि कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है, एकदम बाजार जैसी मुँह में घुल जाने वाली बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।